हाई फ्रेंड्स आज की स्वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसे टेबलेट के बारे में जो पहुत ही ज्यादा कॉमन यूज होता है सब लोग इसके शेप से ही इसको जानते हैं कि ये खुजली में इस्तिमाल होने वाला टेबलेट है फ्रेंड्स आज मैं बात करूँगा सिट्रिजिन टेबलेट के बारे में आपको ऐसी जानकारी दूँगा जो शायद आपको नहीं मालूम हो इसका मैं डोस बताऊंगा कि कितने एडल्ट में इसको कैसे यूज करेंगे कितना डोस दिन में देना है या कितना डोस मैक्सिमा आप दे सकते हैं या कम सकमा आपको कितना इसका इसका इस्तमाल करना है किन कंडिशन में आपको इसे इस्तमाल नहीं करना है तो फ्रेंड्स यह सिट्रिजिन टेबलेट यह 10 मिलिग्राम का टेबलेट है इसमें 10 mg इसकी MRP के मैं बात करूँ तो इसकी MRP भी देख लेते हैं 17 रुपीज यानि आपको पंदर रुपे का आपको दस टेबलेट मिल जाएगा तो दोस्तों citizen का एक तरीके से anti-histaminic यानि anti-allergic medicine है यानि allergy की कोई भी condition आप समझेए जिसे किसी को dust से allergy होती है किसी को किसी चीज से allergy होती है बदन पेदाने निकल जाते हैं इसी तरीके से बहुत सारे लोगों को दाद हो जाती है जिसमें खुजली होती है किसी भी itching हो कैसी भी खुजली हो उसमें अगर आप इस टेबलेट का यूज करेंगे तो आपको आराम मिलेगा लेकिन दोस्तों इस्तेबलेट के इस्तेमाल करने के बाद आपको नीद आएगी इसलिए आमतार से इस टेबलेट को डॉक्टर रात में इस्तेमाल कराते हैं त बहुत जादा खुजली है या बहुत जादा एचिंग है तो रात के अलावा आप इसको चाहें तो मौनिंग में भी यूज कर सकते हैं लेकिन उसके बाद थोड़ा सापको कमजोरी या नीद का हैसास होगा जो आप अगर कोई काम है तो आप इस टेबलेट को रात में लीज और हमाई चिंगों को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें थैंक्स अलाट थैंक्स वाचिंग इस वीडियो